केंद्र सरकार के द्वारा घर घर तिरंगा अभियान चलाया जा रहा है, जिसके तहत व्यापक तैयारियां की जा रही हैं। वहीं राष्ट्रवादी जन परिषद के बैनर तले यह कार्यक्रम 9 अगस्त से शुरू किया जाएगा। कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार करने के लिए स्वामी विवेकानंद पार्क में एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें पहुंचे शहर के प्रबुद्धजनों ने मीटिंग की है। श्री खरे ने कहा कि 9 अगस्त को क्रांति दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन महात्मा गांधी ने करो या मरो अंग्रेजों भारत छोड़ो आंदोलन का बिगुल फूंका था, जिसके बाद नेताओं की गिरफ्तारियां हुई थीं और हमारा देश आजाद हुआ था। इसलिए ध्वजारोहण 9 अगस्त को किया जाएगा। इसके लिए राष्ट्रवादी जन परिषद में जुड़े हुए लोगों ने 9 तारीख से अपने घरों में ध्वजारोहण करने की बात कही है। आइए आपको सुनाते हैं कि मीसाबंदी अजय खरे ने 9 अगस्त को ध्वजारोहण करने के पीछे क्या तर्क दिया है। Bureau report, Virat 24 news.
कार्यक्रम का क्या उद्देश्य है आपके?
आज हम लोग ने तैयारी मीटिंग की है झंडारोहण को लेकर, और हम लोग 9 अगस्त से जो क्रांति दिवस है जिसको लेकर 42 में आंदोलन हुआ था इसी तारीख को, और यदि 9 अगस्त से नहीं होता तो 15 अगस्त से नहीं होता। 15 अगस्त की तारीख इसलिए आई कि 9 अगस्त का आंदोलन हुआ पूरे देश में, राष्ट्रव्यापी आंदोलन। महात्मा गांधी ने नारा दिया था 8 अगस्त की रात को, करो या मरो अंग्रेजों भारत छोड़ो। और उसके बाद गिरफ्तारियां हो गई राष्ट्रीय नेतृत्व की, सारे नेताओं की। जो दूसरी पंक्ति थी उसने आंदोलन की कमान अपने हाथ में ली और तिरंगा लेकर मुंबई उस समय बम्बई था, मुंबई है, वहाँ के गोवालिया टैंक मैदान में अरुणा आसफ अली ने जाके झंडा फहराया और उनको वहाँ नज़रबंद किया गया। वो सारा आंदोलन चला, पूरे देश में फैला। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, जयप्रकाश नारायण, तमाम क्रांतिकारी लोग पूरे देश में, तमाम विरोध में पूरा जन सैलाब था। और उसका
इस योजना में आप लोग 9 तारीख से ध्वजारोहण कर रहे हैं, जो कि शासन की योजना के तहत वो 11 से लेके 17 के बीच में
जी उनका अपना कार्यक्रम है। हम लोग भी सोच रहे थे वो 9 अगस्त से शुरू करेंगे तो अच्छा होता, लेकिन पता नहीं किस वजह से उन्होंने 11 तारीख का चुनाव किया है और उन्होंने 11 से 17 तारीख का एक सप्ताह रखा है, और हमारा भी 9 तारीख से 15 तारीख का एक सप्ताह है। क्योंकि राष्ट्रीय आंदोलन की शुरुआत 9 अगस्त से हुई थी और जब तिरंगा लेके हुई थी तो तिरंगा का मान तो 9 अगस्त को होगा और 15 अगस्त को फहरेगा तो मजा आएगी।
ये 9 तारीख को ध्वजारोहण करके देश की जनता को आप क्या संदेश देना चाहते हैं?
देश की जनता को संदेश देना चाहते हैं कि जिसके लिए आंदोलन हुआ, देश की आज़ादी के लिए हमारा संविधान बना, इतना बड़ा, सब अच्छी चीज़ें हुई, तो उसका परिपालन हो, उसको सही ढंग से। अभी 70-75 साल में कुछ हुआ नहीं है और हम लोग केवल बात करते हैं, कभी इसको बना दिया, कभी इसको बना दिया, और प्रतीक के रूप में बताने लगते हैं कि ये विकास हुआ है। निचले स्तर पर कहीं कुछ नहीं हुआ।
गए तुम मंगल पांडे भूल गए, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने का जज्बा भी भूल गए। तो क्यों बदला परिवेश, राष्ट्र चिंतन की धारा क्यों बदली?
क्यों बदला परिवेश राष्ट्र चिंतन की धारा क्यों बदली, जो रक्त क्रांति से विमुख हुआ क्यों धार हुई उसकी पतली। क्यों बदला परिवेश राष्ट्र चिंतन की धारा क्यों बदली, रक्त क्रांति से विमुख हुआ क्यों धार हुई उसकी पतली। तो चीर के देखो रंग लहू का, इसमें तो अब भी लाली है, फिर क्यों बलिदानी वीरों से माँ की गोदी खाली है। तो मत भूलो अनुसरण करो आजादी अभी अधूरी है, मत भूलो अनुसरण करो आजादी अभी अधूरी है। उठो साथियों कफन बांध लो फिर से जंग जरूरी है, उठो साथियों कफन बांध लो से जंग जरूरी है। 9।